शीतलहर और गलन से ठिठुर रहे kanpur में इस समय गरीब और बेसहारा लोगों के अलावा ही ठंड से बचने का एकमात्र सहारा है। शीतलहर से बचने के लिए हर कोई अपने हिसाब से उपाय कर रहा है और ऐसे में ही एक मामला भैरव घाट से सामने आया है। यहाँ पर एक बुजुर्ग को जब ठंड से बचने के लिए कुछ नहीं मिला तो वो शमशान स्थल पर पहुँच गया और यहाँ पर जलती हुई चिता के बगल में लेट गया। इस बीच वहीं पर मौजूद कुछ लोगों ने इसका वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया है। वीडियो वायरल होने के बाद तमाम तरह के रिएक्शन भी सामने आ रहे हैं। इसके साथ ही kanpur में ठंड से बचाव के लिए जो इंतजाम किए जाने हैं, ये तस्वीर उसे पूरी तरह से नाकाफी बता रही है। वहीं चौराहों पर नगर निगम की तरफ से लगाए जाने वाले अलाव का कहीं भी अता पता नहीं है और ऐसे में गरीब और बेसहारा लोगों के सामने गलन भरी सर्दी का सामना करना मुश्किल हो रहा है। सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल होने के बाद प्रशासन और नगर निगम की टीम भी मौके पर पहुँची और अपर नगर आयुक्त प्रतिपाल चौहान ने बताया कि निरीक्षण के दौरान घाट पर वो व्यक्ति मिले। जांच में चिता के बगल में लेटे शख्स का नाम प्रेम शंकर दुबे है और इस दौरान अफसर प्रेमशंकर दुबे के घर पहुँचे और अपर नगर आयुक्त ने बताया कि आसपास के लोगों ने बताया कि प्रेमशंकर दुबे के घर के कुछ लोगों की मृत्यु हो गई थी, जिसके बाद वो घर पर नहीं रहते हैं और इसके बाद अफसरों ने संबंधित व्यक्ति को रैन बसेरे में ठहराने के इंतजाम किए हैं।